हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग कर रहे हैं chapter one history nationalism in Europe. और नेशनलिज्म इन यूरोप में हम लोग अब कर रहे थे यूनिफिकेशन ऑफ इटली। इससे पहले हम लोग कर चुके हैं unification of Germany. Unification of Germany में यानी कि जिसे पर्शिया बोला जाता था, उसमें दो इम्पोर्टेंट नेम जो आए थे, एक तो था ऑटोमन बिस्मार्क जो कि उनके सीएम थे, और दूसरा जिसने पूरी कोशिश करी थी यूनिफाइड करने की, वो थे पर्शिया के किंग केसर विलियम वन। ठीक है, अब हम करेंगे यूनिफिकेशन ऑफ इटली। इसमें भी हम आ, कुछ फोर फाइव नाम है जो बड़े इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अगर हम उनको लर्न करते हैं, अगर हम उनको ध्यान रखते हैं तो हमें बड़ी इजीली हो जाएगा यूनिफिकेशन ऑफ इटली कैसे हुआ। ठीक है, अब जर्मनी का यूनिफिकेशन हो गया था और इटली के लोगों में भी फीलिंग आने लगी थी कि अब हमारा भी क्या हो, धीरे धीरे वो भी एक हो जाएं, यूनिफाइड हो जाएं। और ये मैं बता ही चुकी हूँ कि कंजर्वेटिव जो थे या रॉयल फैमिली के लोग थे या जो मोनार्क थे, वो चाह रहे थे कि क्या हो, यूनिफाइड हो जाए, ताकि उनकी पॉलिटिकल जो पावर है, जो फ्रेगमेंटेशन है, वो बनी रहे। ठीक है, चलिए <coughs> सॉरी। Are Italian was created over several dynasty states as well as the multinations Habsburg Empire during the middle of the 19th century. अब जो इटली था, अगर आप अपनी बुक में पिक्चर दिखेगी आपको इटली की, ठीक है, इटली की पिक्चर में आपको बड़ा इजीली ये दिख जाएगा कि जो इटली है, ये देखिए बहुत सारे अलग अलग डिविजन्स में बटा हुआ था। इटली में किसी एक का राज था नहीं। ठीक है, अब हुआ क्या कि जो ये वाला एम्पायर था, ये सारा, ये वाला सारा एरिया जो था ये हब्सबर्ग के अंडर था। हब्सबर्ग एम्पायर आपने नाम सुना होगा। ठीक है, और जो ये वाला एम्पायर था ये सारा बुर्बो डायनेस्टी थी, पर वो फ्रांस की बुर्बो डायनेस्टी नहीं थी, वो स्पेन की बुर्बो डायनेस्टी थी। ठीक है, स्पेन की बुर्बो डायनेस्टी। और ये वाला सारा आपको दिखेगा पैपल स्टेट। पैपल स्टेट होते हैं जहाँ पे पॉप्स रहते हैं। कौन रहते थे? पॉप्स। पॉप्स आप कह सकते हो, जो ये फादर वगैरह आपको दिखते हैं ना, यानी कि एक तरह से क्रिश्चियन प्रीस्ट जो होते थे, ये वाला वो एरिया था। ठीक है, अब जो आप ये कहें कि जो किंग होता था वहाँ का, इटालियन जो किंग थे, इटालियन किंग का नाम था किंग विक्टर, इटालियन किंग का नाम था king Victor Emmanuel, Emmanuel two. वो सिर्फ इस एरिया में रह रहे थे। ठीक है, यानी कि आप अगर सिंपली अगर हम देखते हैं तो किंग विक्टर नाम के इटालियन सॉरी इटालियन किंग जो थे, उनके किंग विक्टर एमानुएल, उनके पास सिर्फ ये वाला एरिया था, बाकी ये सब दूसरों ने अपने कंट्रोल में कर रखा था। ठीक है, अब सिर्फ इस एरिया को लेकर उन्होंने सोचा कि अगर हम यूनिफाइड हो जाएं, हम सबको यूनिफाइड कर लूँ मैं, तो ये एक अलग से कंट्री बन जाएगा और पॉलिटिकल पावर जो मेरे पास है वो मेरी की मेरी बनी रहेगी, ठीक है। यानी नाम मात्र का ही सही लेकिन वो क्वीन किंग वहाँ पे बने रहेंगे, ठीक है। चलिए अब ये आपकी बुक में पेज नंबर ट्वेंटी वन पे आपको दिख जाएगा, इसको देखते हुए ही आपने समझना है। लेकिन पाँच नाम आपको बहुत फेमस हैं जो याद रखने हैं। सबसे पहला नाम जो आना है यूनिफिकेशन ऑफ इटली में, अगर आप बैकग्राउंड जाते हो अपनी पुरानी हिस्ट्री जो हमने अभी पीछे पढ़ के आए हैं चैप्टर वन में ही, उसमें आपको याद है एक आपको नाम आया था गुजुपी मेजेनी, ठीक है। गुजुपी मेजेनी का नाम बड़ा फेमस आया था। कौन थी गुजुपी मेजेनी अगर आपको याद हो तो? गुजुपी मेजेनी एक रिवोल्यूशनरी थी, सीक्रेट सोसाइटीज़ बनाई थी उन्होंने, यंग इंडिया और सॉरी यंग इटली और यंग यूरोप, ठीक है। और वो रेवोल्यूशनरी थे, वो चाह रहे थे कि क्या हो, बहुत टाइम पहले से वो चाह रहे थे कि इटली यूनिफाइड हो, इटली का यूनिफिकेशन हो, ठीक है। अच्छा, जो किंग थे सेडिमेंट, अच्छा गुजुपी मेजोनी जो थे वो आपको बता ही दिया मैंने कि रिवोल्यूशनरी थे। यहाँ से आप ये देखिए, सबसे पहले उन्होंने दिया है साइडिया पेडिमोंट। अब सार्डिया पेडिमोंट का एरिया अगर मैं आपको दिखाऊं कि जो इटली के एक्चुअल में राजा होते थे या इटली के जो किंग होते थे उनका कौन सा एरिया था, तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि साइडोरिया पेडिमेंट के अंडर में सिर्फ ये एरिया था, बाकी सब इटली के हाथ से निकलकर दूसरों के अंडर में था। ये था हैब्सबर्ग एम्पायर के अंडर में, ठीक है। ये वाला बीच का था पेपल स्टेट जो पॉप्स के अंडर में था। ये वाला मैं बता चुकी हूँ कि जो बुर्बो डायनेस्टी थी, लेकिन वो फ्रांस वाली नहीं थी, वो स्पेन वाली बुर्बो डायनेस्टी थी, उसके अंडर में था। तो सिर्फ राजा के पास तो सिर्फ ये वाला एरिया जो आपको दिखने में आ रहा है, सिर्फ ये वाला एरिया राजा के पास होता था, ठीक है। चलिए आगे करते हैं हम इसको फिर से। आ, मैं आपको बता रही थी गुजुपी मेजेनी। गुजुपी मेजेनी एक रिवोल्यूशनरी थे, बहुत सारी सीक्रेट सोसाइटीज़ बनाई थी मोनार्क सिस्टम के अगेंस्ट, यूनिफाई इटली को यूनिफाइड करने के लिए। जो मेन दो फेमस उनकी सीक्रेट सोसाइटी थी, एक थी यंग इटली और एक थी यंग यूरोप। तो यंग इटली का नाम आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा, एक उनकी सीक्रेट सोसाइटी यंग इटली, उसके उन्होंने ये गोल बनाया था, उन्होंने ये आ, सोचा था कि कभी हम क्या करेंगे, इटली को यूनिफाइड करेंगे, एक करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, 1830 में गुजुपी मेजोनी जो थे, जिनका बार बार नाम आता रहता है, बहुत फेमस हैं ये, इनकी इनकी कोशिशों के कारण इन्होंने रिवोल्ट किए, इन्होंने बहुत सारे आप कह सकते हो कि लेकिन इनको बता दूं कि इनको 24 इयर्स में ही इनको एक्सेल कर दिया गया था इनके देश से, इनको देश से निकाल दिया गया था, क्योंकि कहा गया था कि ये क्या कर रहे हैं, देश विरोधी काम कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद क्या हुआ, लेकिन इन्होंने जो भी रिवोल्ट चलाए वो ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुए, पर स्टार्टिंग यहीं से हुई। लोगों के मन में विचार यहीं से आए Italy को यूनिफाइड करने के, ठीक है? 1831 में इनका रिवोल्ट जो था वो फेलियर हुआ। उसके बाद 1848 में क्या हुआ कि जो किंग थे सार्डिनिया पैडिमोंट जिस किंग के अंडर थे, किसके अंडर थे? किंग विक्टर एमएल टू के अंडर। उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना हम इसको जो Italy था उसको यूनिफाइड कर लें ताकि हमारी पॉलिटिकल पावर बनी रहे, ठीक है। इसके लिए इन्होंने क्या किया, इनके एक सीएम होते थे, या जैसे हमने पीछे किया था जर्मनी के सीएम थे ऑटो वॉन बिस्मार्क, इसी तरह इनके भी सीएम थे जिनका नाम था, ये इनका नाम है, उनके चीफ मिनिस्टर थे जिनका नाम था कैवूर, ठीक है। अब जो कैवूर थे ना, उनके फ्रांस के साथ बड़े अच्छे लिंक थे, ठीक है, और उन्होंने फ्रांस के साथ मिलकर, ठीक है, क्या किया, उन्होंने फ्रांस के साथ मिलकर आर्मी मिलाई और कुछ ऐसी स्ट्रेटजी तैयार की और आ, आ, कुछ ऐसी टेक्निक्स लगाई आप कह सकते हो, ठीक है, कि फ्रांस ने बहुत मदद की इनकी कि किसी तरह से जो हैब्सबर्ग एम्पायर के अंडर उनके कुछ स्टेट्स थे हैब्सबर्ग एम्पायर के अंडर, जो मैंने अभी आपको पिक्चर में भी दिखाए थे, ये रहे, ठीक है। ये जो स्टेट्स थे जो हैब्सबर्ग एम्पायर के अंडर थे, इनको किसी तरह से कंट्रोल में किया किसने, इसीलिए ये नाम बड़ा फेमस है, कैवोर का नाम मैं बता रही हूँ। पहला मैंने बताया गिज़ेप्पे मेज़िनी, दूसरा मैंने इनके राजा का नाम बताया सार्डिनिया के जो राजा थे, ठीक है, आ, क्या नाम था उनका, विक्टर एमुल, ठीक है, उनका नाम। और तीसरा जो विक्टर एमुल के सीएम थे, आ, यानी चीफ मिनिस्टर थे कावोर, उनके फ्रांस के साथ बहुत अच्छे लिंक थे, ठीक है, और इसीलिए कैवोर की मदद से फ्रांस फ्रांस की मदद से कैवोर ने क्या किया कि जो हैब्सबर्ग एम्पायर के अंडर उनके कुछ छोटे छोटे किंगडम्स थे उनको अपने अंदर मिला लिया। कैसे कब्जा किया, लम्बार्डिया पर उन्होंने अपना कब्जा किया 1859 में, ठीक है, और मतलब ये वाला जो एरिया था लोम्बार्डिया, वियंटियाना, इन सब पे उन्होंने अपना धीरे धीरे कब्जा किया। किसकी हेल्प से, फ्रांस की हेल्प से, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, <clears throat> ये कब का टाइम पीरियड था, 1859 का, ओके। उसके बाद 1860 में इन्होंने कह सकते हो कि जो पॉप्स वाली कंट्रीज थी, टस्कनी, मेडोना, ठीक है, और पार्मा और नदन एरिया में जो भी थे ये सारे के सारे, ये भी धीरे धीरे क्या हुए कि इनके अंदर मिल गए। किसके अंदर, सार्डिनिया के अंदर, ठीक है, अपने आप ही आकर मिल गए। इन्होंने सोचा कि यहाँ पे तो कंट्रोल हो लिया, तो यहाँ वाले भी क्या किया कि धीरे धीरे खुद से सार्डिनिया में आकर मिल गए। मैं एक बार फिर से बताती हूँ कि यहाँ पे तो एक वॉर हुई थी छोटी सी फ्रांस के साथ, और फिर ये वाला जो हैब्सबर्ग एम्पायर के अंदर था, ये सारा जो इनके चीफ मिनिस्टर थे कावोर, उन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया। तो जो पॉप्स के अंडर कुछ एरिया आ रहा था वो भी धीरे धीरे से खुद से अपने आप से सार्डिनिया के पास आ गया, यानी इनके पास आकर मिल गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, गैरीबाल्डी ने, गैरीबाल्डी कौन थे, एक, एक बता दूं आपको, एक और नाम जो इसमें बड़ा फेमस है, जैसे गिज़िपी मेजेनी था वैसे ही गिज़िपी गैरीबाल्डी था। अब गिज़िपी गैरीबाल्डी ने क्या किया, गिज़िपी गैरीबाल्डी जो है वो पीजेंट्स के बहुत सपोर्टर्स थे और उन्होंने यहाँ के पीजेंट्स को क्या किया, अपने, अपने सपोर्ट में किया, अपने साथ उनको, अपनी तरफ उनको अट्रैक्ट किया और यहाँ के पीजेंट्स जो हैं वो गिज़िपी गैरीबाल्डी का बात मानने लगे, उसको अपना एक तरह से अपना शुभ चिंतक मानने लगे, उसको अपना वेलफेयर, भाई हमारे लिए सब अच्छी बातें करता है वो मानने लगे। और इन्होंने मिलकर फिर क्या किया, रिवोल्ट किया और ये सब क्या हुए, जीते। इन्होंने सोचा, और इनकी बहुत इलिटरेट थे ये लोग, इन्हें इतना पता नहीं था। तो जो यहाँ के इस एरिया के पीजेंट्स थे ना, इस एरिया के पीजेंट्स ने क्या सोचा था कि एक इनको एक नाम दिया था, इनको एक नाम दिया ला टेलिया। अब ला टालिया का मतलब इन सब के पीजेंट्स जो खेती करने वाले गरीब आम इंसान थे, उन्होंने सोचा ला, ला टेलिया का मतलब है कि राजा की पत्नी थी, जो यहाँ पे राजा थे इनके, उसकी वाइफ का नाम लाटेलिया है और जो कहते हैं कि भाई उसको छुड़ाने के लिए हम जो है ना युद्ध कर रहे हैं और उसको छुड़ाने के लिए हम युद्ध कर रहे हैं और इसीलिए हम इनमें आकर मिक्स हो रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए इन्होंने यहाँ बुर्बो डायनेस्टी के साथ लड़ाइयाँ करी और वापस आकर किस में मिल गए, लाटेलिया में मिल गए। लाटेलिया नहीं, वापस आकर सॉरी वो किस में मिल गए, जो इटालियन किंग थे, इटालियन किंग कौन थे, सार्डिनिया के जो किंग थे उनके साथ आकर मिल गए, क्योंकि उन्हें ऐसा लगा, उन्होंने एक शब्द दिया जैसे हम लोग कर देते हैं भारत माता की जय, तो उन लोगों को पता ही नहीं था लाटेलिया का मतलब क्या है। उन लोगों का मत, उनको लगता था कि लाटेलिया का मतलब है कि यहाँ के राजा की पत्नी का नाम है लाटेलिया और यहाँ बुर्बो डायनेस्टी के किंग्स जो हैं उन्होंने उसको कब्जे में कर रखा है, हम उसको छुड़ाने के लिए क्या करने वाले हैं, लड़ाई करने वाले हैं, बस इतना पता था। तो कुल मिला के इस तरह की इन चार पांच इंसानों ने स्ट्रेटजी अपनाई और इस तरह से ये सारा का सारा क्या बन गया, Italy बन गया। फिर से एक बार रिवाइज करवाती हूँ मोटे तौर पे। देखिए गिज़िपी मेजेनी का बहुत असर रहा। गिज़िपी मेजेनी एक रिवॉल्यूशनरी थे, सीक्रेट सोसाइटी बनाते थे, उन्होंने यंग इंडिया भी बनाई थी लेकिन वो फेल हो गए, ठीक है। उसके बाद जो इनके किंग थे विक्टर एमेनुअल टू, जो यहाँ राज करते थे, उन्होंने ये स्ट्रेटजी बनाई कि मैं अपने सीएम को लेकर या अपने चीफ मिनिस्टर की मदद से जो पूरी Italy है उसका यूनिफिकेशन करा जाए, ठीक है। अब उनके सीएम कौन थे, कावोर थे, और कावेर के फ्रेंड्स के साथ बड़े अच्छे रिलेशन थे, तो फ्रांस की हेल्प से कावोर ने ये दो जो स्टेट थे हैम्सबर्ग एम्पायर से जीत लिए। फिर कुछ ये वाले एरिया था जो खुद से अपने आप से इसके अंदर कुछ ये वाला एरिया था जो अपने आप से इसके अंदर मिल गया था, किसके अंदर, जो किंग का एरिया था उसके अंदर मिल गए। ये यहाँ पे पॉप्स रहते थे, यहाँ भी पॉप्स रहते थे, ये वाले भी। फिर जब इधर वाला स्टेट जीत गए, इधर वाला स्टेट जीत गए, तो ये जो पैपल स्टेट के लोग थे ये खुद से आकर कहाँ मिल गए, अपने राजा के पास, यानी कि राजा कौन, King Victor Emmanuel, Emmanuel two, ठीक है। अच्छा, अब एक और बंदे का नाम जो इटली के यूनिफिकेशन में ज़रूरी आता है वो आता है गिज़ेप्पे गारिबाल्डी। गिज़ेप्पे गारिबाल्डी कौन थे? आ, आप ये कह सकते हो कि आ, वो भी आ, एक तरह से इम्पोर्टेंट रोल उन्होंने प्ले किया गारिबाल्डी ने। उन्होंने यहाँ के पीजेंट्स को क्या किया, अपनी तरफ मिलाया। गरीब पीजेंट्स थे उनको इस तरह से आ, अपनी तरफ मिलाया कि हम आपका भला चाहते हैं। और यहाँ के जो लोग थे वो गिज़ेपी को बहुत मानते हैं, गिज़ेपी मेजेनी को नहीं, गिज़ेपी गारिबाल्डी को, ठीक है। वो गिज़ेपी गारिबाल्डी को, गारबडाली को बहुत मानते थे, गारबडी को बहुत मानते थे। और इन सब ने क्या किया, सिसली और नेप्स के जो राजा थे उनसे आप ये कह सकते हो कि एक तरह से लड़ाई करी। आ, क्यों लड़ाई करी? क्योंकि उनको लग रहा था कि लाटेलिया जो एक शब्द बनाया गया था जीतने के लिए, लड़ाई के लिए, उनको लगा उन किसानों को कि लाटेलिया किसका नाम है, ये जो राजा है यहाँ के, ठीक है, जो विक्टर एमोली है उनके पत्नी का नाम लाटेलिया है, और वो सब जो थे वो उसको छुड़वाने में स्ट्रगल करना चाह रहे थे, ऐसा उन्हें लग रहा था। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि आम जो पीजेंट्स थे वहाँ के, गैरीबाल्डी ने उनको बड़ा सपोर्ट किया और वो पीजेंट्स ने बहुत, आप कह दो कि उनमें लिबरल हुए, वो उनमें नेशनलिज्म की भावना जागी और कुल मिला के वो यहाँ से आज़ाद हो गए। और इस तरह पूरा का पूरा क्या बना, इटली बना, ठीक है। तो इटली में आपको पांच चीज़ें याद करनी है main, Giuseppe Mazzini, King Victor Emmanuel, ठीक है, उसका चीफ मिनिस्टर कावोर, और एक मैंने आपको नाम बताया गिज़ेप्पे गैरीबाल्डी, ठीक है, ये नाम आपको याद रखने हैं। ओके, I think Italy का यूनिफिकेशन आपको हो गया होगा। अब हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में ब्रिटेन का यूनिफिकेशन। Okay, thank you.